Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of twenty sixth of March twenty twenty three. तो गाइस आज है तारीख छब्बीस मार्च दो हज़ार तेईस और है संडे। देखेंगे आज के the Hindu complete newspaper को, कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे। बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education U P S C. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है लेबनान को, काफ़ी चर्चा में है, इसको अच्छे से मैप में देखना, then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल दो हज़ार सोलह के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट कौन तैयार करता है। अभी हाल ही में एक बॉडी न्यूज़ में थी, मैंने डिटेल से डिस्कस किया था और वहाँ पे मैंने आपको समझाया भी था कि ये बॉडी ये ये रिपोर्ट पब्लिश करती है और इस रिपोर्ट के बारे में चर्चा भी की थी। तो I hope आपको थोड़ा बहुत याद आ रहा होगा। तो बताना यहाँ पर इसका सही सा उत्तर कि ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट कौन सी बॉडी तैयार करती है। Option A European Central Bank, option B International Monetary Fund, option C International Bank for Reconstruction and Development, या फिर option D Organisation for Economic Cooperation and Development. तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसा मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय the way, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और आज का जो थंबनेल वाला आर्टिकल है इसको हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। वहीं पर मैं आपको सिक्स जी टेक्नोलॉजी के बारे में समझाने वाला हूं कि आखिरकार अभी क्या विजन डॉक्यूमेंट लॉन्च किया गया है और कैसे कैसे सिक्स जी टेक्नोलॉजी काम करने वाली है, कैसे वो फाइव जी से बेहतर होने वाला है, वो सब कुछ थोड़ी देर में ही डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले कुछ और रेलिवेंट टॉपिक्स हैं उनको कवर करते हैं। आज के Newspaper में एक टॉपिक यह है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसको आप लोग G S paper number two polity के साथ में भी लिंक कर सकते हो। तो अभी जो हमारे होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, इन्होंने प्रशंसा की है सी आर पी एफ की। क्यों? क्योंकि सी आर पी एफ का एक बहुत बड़ा रोल रहा है इंडिया में नक्सलिज्म को ख़त्म करने के लिए। इसी वजह से जो सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स यानी जो सी आर पी एफ है, इनकी यहाँ पर प्रशंसा कर रहे हैं अमित शाह। और इनका कहना यहाँ पर यह है कि हम नक्सलिज्म से, खासकर ये जो सी आर पी एफ body है, इन्होंने इतना बेहतरीन तरीके से लड़ाई की है कि करंट समय में हम लोग बिल्कुल फाइनल स्टेज पर पहुंच चुके हैं। नक्सलिज्म आज के समय में बहुत कम हो चुका है अगर आप इसको पिछले दस साल में कंपेयर करते हो तो। ये सारी बातें यहाँ पर मेंशन की गई हैं। लेकिन सवाल यह है क्या ऐसे ही बोल दिया गया? तो ऐसा नहीं है, क्योंकि अभी रिसेंटली एट्टी फोर्थ जो इवेंट है ना सी आर पी एफ का, वो यहाँ पर किया गया है।
कौन सा इवेंट है? ये रेजिंग डे इवेंट है। तो रेजिंग डे इवेंट होता है तो ये एटी फोर्थ इवेंट था जिस दौरान यहाँ पर ये सारी बातें हमारे होम मिनिस्टर ने मेंशन की हैं। इनका कहना यह है कि पिछले नौ सालों में आप कंपैरिजन देखोगे तो left wing extremism, left wing extremism कह लो या नक्सलवाद कह लो या मॉइस्ट कह लो, ये तीनों के तीनों यहाँ पर सिमिलर वर्ड्स हैं। तो पिछले नौ सालों में यहाँ पर ये नक्सलिज्म बहुत ज़्यादा कम हुआ है, बिल्कुल हम फाइनल स्टेज पर आ चुके हैं और इसमें सबसे बड़ा रोल रहा है सी आर पी एफ का, वो चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई है। हालांकि सी आर पी एफ ने बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइस भी किया है इस पूरे के पूरे सिचुएशन में जीतने के लिए। काफ़ी सारे हमारे जो जवान हैं वो शहीद भी हुए हैं, क्योंकि कभी बार हमने देखा था ना, कभी कभी क्या होता है कि एक ऐसे इवेंट हो जाता है जहाँ पर मॉइस्ट के साथ में लड़ाई हो जाती है, गोलियाँ बारियाँ चलती रहती हैं, जिस दौरान यहाँ पर काफ़ी सारे मॉइस्ट को ख़त्म तो किया जाता है, लेकिन उस घटना में हमारे जवान भी शहीद हो जाते हैं। तो कई सारे जो हम लोगों ने या कह सकते हो हमारी सी आर पी एफ ने सेक्रीफाइस किए हैं, वो सेक्रीफाइस कहीं ना कहीं इस विक्ट्री के पीछे का एक बहुत बड़ा रीज़न है, जिसकी वजह से करंट समय पर नक्सलिज्म को एक फाइनल स्टेज पर पहुंचाया गया है। तो वो चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई है। अब बार बार उसी के बारे में बताया गया है तो बार बार आपको ये पढ़ने की आवश्यकता नहीं है कि पिछले कितने सालों में कितना कम हुआ, वो सब कुछ आपको एक डेटा वाइज पढ़ना होगा। तो वो डेटा मैं आपको डायरेक्टली प्रोवाइड करवा रहा हूँ, स्क्रीन पर आप नीचे देख सकते हो, डेटा फैक्ट्स के माध्यम से हम इसको कवर करेंगे। तो बोला यह जा रहा है कि जब आप साल दो हज़ार नौ को और साल दो हज़ार इक्कीस को कंपेयर करोगे तो इस पूरे साल के बीच के डिफरेंस में सतहत्तर परसेंट से नक्सलिज्म वायलेंस कम हुआ है। हमारे देश में जो नक्सलवादी काफ़ी सारे कह सकते हो दंगे हुए हैं वो बहुत ज़्यादा कम हो चुके हैं। दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार इक्कीस तक का सफ़र देखोगे तो सतहत्तर परसेंट नक्सलिज्म कम हुआ है। और अभी भी जो सबसे ज़्यादा जो नक्सलिज्म जैसे वायलेंस हैं वो छत्तीसगढ़ वगैरह में सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन वहाँ पर भी पहले के मुकाबले थोड़े से कंट्रोल हो चुके हैं, ऐसा आप कह सकते हो। अब जब ये दंगे होते हैं तो इसमें काफ़ी सारे लोगों की डेथ भी होती है, हमारे जवान भी शहीद हो जाते हैं, जैसा मैंने आपको बताया है। फिर मेंशन किया गया सबसे ज़्यादा जो दंगे हुए हैं वो यहाँ पे छत्तीसगढ़ में हुए हैं। छत्तीसगढ़ यहाँ पर इस मामलों में टॉप करता है। छत्तीसगढ़ के बाद में आता है झारखंड। झारखंड के अंदर में कई सारे जवान शहीद हुए हैं पहले भी, जब जब यहाँ पर इस प्रकार के दंगे छिड़े हैं। लेकिन एक बात यहाँ पर यह भी बताई जा रही है कि जो जोग्राफिकल एरिया है, यानी जिस एरिया में पहले एक बहुत बड़ा एरिया हुआ करता था जहाँ जहाँ पर लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म पाए जाते थे और लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म से संबंधित जो वायलेंस है वो यहाँ पे हुआ करता था, बट वो एरिया अभी कम हो चुका है। साल दो हज़ार दस पे लगभग छियानवे डिस्ट्रिक्ट्स हुआ करते थे अलग अलग स्टेट्स के अंदर में जहाँ पर नक्सलवाद बहुत ज़्यादा था। लेकिन अभी दो हज़ार इक्कीस में क्या हुआ, ये छियानवे डिस्ट्रिक्ट से कम होकर छियालीस डिस्ट्रिक्ट्स हो चुके हैं जहाँ जहाँ पर नक्सलवाद है। यानी कि नक्सलवाद पहले के मुकाबले अगेन ये चीज़ मेंशन की गई है कि बहुत कम हो चुका है। अब आपके मन में भी यहाँ पर एक सवाल आ रहा होगा कि सर ये लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म एग्जैक्टली होता क्या है, जिसके बारे में अभी हम चर्चा कर रहे हैं। ठीक है कि हम इसको ख़त्म करते करते फाइनल स्टेज पर आ चुके हैं, डेटा भी हमने डिस्कस किया कि पहले के मुकाबले काफ़ी कम हो चुका है, तो ऐसा क्या है ये लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, आओ थोड़ा इसको समझते हैं।
जैसे मैंने बोला लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म कह लो या नक्सलवाद कह लो, है ना, या फिर आप कह सकते हो मॉइस्ट कह लो, ये तीनों के तीनों यहाँ पर एक ही चीज़ को डिनोट करने वाले वर्ड्स हैं, तो कंफ्यूज मत होना। तो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म जो ऑर्गेनाइजेशंस होती है ना, इसके अंदर ऐसे लोग होते हैं जिनका मकसद होता है एक रिवॉल्यूशन लेकर आना, एक क्रांति लेकर आना। अच्छा कहोगे तो ये तो अच्छी बात है, देखो ऐसा नहीं है। ये लोग चाहते हैं कि जिस एरिया में रह रहे हैं वहाँ की सरकार को हटाया जाए और सारी पावर्स इनके पास में आ जाए। सरकार में ये बिल्कुल बिलीव करते नहीं हैं, वेपन्स लेकर, हथियार उठाकर सारी पावर्स अपने हाथ में यहाँ पर ये लेना चाहते हैं। और फिर जिस जिस एरिया में यहाँ पर ये लोग रह रहे होते हैं ना, वहाँ पे प्रॉपर डेवलपमेंट भी नहीं होने देते हैं, है ना। उस एरिया में प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं हो पाता है और जो लोग और रह रहे होते हैं वहाँ पे जो नॉर्मल पीपल होते हैं उनको भी मिसगाइड किया जाता है, उनको भी यहाँ पे अपनी आइडियोलॉजी में ये कन्वर्ट करते रहते हैं कि सरकार ऐसी है वैसी, सरकार के खिलाफ में खड़ा कर लेते हैं बंदूक तान कर, और फिर उसके बाद में यहाँ पर ये हमारे जवान के साथ में भिड़ जाते हैं, चाहते हैं कि सारी पावर्स इनके हाथ में आ जाए, कोई सरकार वगैरह वहाँ पर ना रहे। तो इसी प्रकार से यहाँ पर जो नक्सलवाद है ना वो इंक्रीज़ होता हुआ चला गया है। अच्छा, सवाल यहाँ पर यह है कि आखिरकार इतने बड़े लेवल पर कैसे पहुँच गया ये, तो उसके पीछे का यहाँ पर रीज़न है। रीज़न यह है कि कई सारी हरकतें गवर्नमेंट की साइड से भी ऐसे की गई हैं जिससे यहाँ पर जो नक्सलवाद सोच वाले लोग थे ना, उनको एक मौका मिल गया, उनको एक अवसर मिल गया कि कुछ लोगों को अपनी आइडियोलॉजी में कन्वर्ट किया जाए। और ऐसे मौके बार बार मिलते रहें, इससे क्या होगा, इससे ऑब्वियस सी बात है नक्सलवाद बढ़ता रहेगा, काफ़ी सारे लोग इनको मिलते रहेंगे और वो एक एरिया में बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पर बढ़ जाएगा। जैसे एग्जाम्पल देता हूँ, एग्जाम्पल सबसे पहला रीज़न है ट्राइबल डिस्कॉन्टेंट का। मतलब क्या है, देखो फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट नाइनटीन एटी, ये जो एक्ट है ना, नाम से ही पता चल रहा है इसका मकसद क्या है। इसका मकसद है जंगलों को सुरक्षा देना, है ना। अब आपको पता है एक तरफ तो फॉरेस्ट के अंदर में, जंगल में हमारे बहुत सारे फॉरेस्ट ड्वेलर्स भी रहते हैं जो जंगल में रहते हैं, और ख़ासकर वो ट्राइबल्स होते हैं, आदिवासी कम्युनिटी के लोग हैं जो कि जंगल में लंबे समय से रह रहे हैं, वो प्रॉपरली जंगल के ऊपर ही डिपेंडेंट हैं। जो जंगल उनको प्रोड्यूस करके दे रहा है वहीं से यहाँ पे जो भी प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको बेच बाच कर अपनी ज़िंदगी जो है आराम से व्यतीत कर रहे हैं। लेकिन क्या हुआ, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट नाइनटीन एटी के माध्यम से इन लोगों को जंगल से हटा दिया गया, एक बहुत बड़ा डिस्प्लेसमेंट किया गया, जंगलों से यहाँ पर इनको निकाल दिया गया। अब इससे क्या होता है, कहना यह है सरकार का कि देखो हम फॉरेस्ट को प्रोटेक्शन दे रहे हैं, सुरक्षा दे रहे हैं, इस चक्कर में हम यहाँ पर आपको रहने नहीं देंगे, तो एक बहुत बड़ा डिस्प्लेसमेंट हो गया, इनको सबको हटा दिया गया। अब होता यहाँ पर यह है, ये लोग गवर्नमेंट से वैसे ही नाराज़ हैं। अब दूसरी तरफ यहाँ पर जो ऑलरेडी मॉइस्ट आइडियोलॉजी वाले लोग हैं ना, नक्सलिज्म आइडियोलॉजी वाले लोग हैं ना, है ना, तो वो लोग क्या करते हैं, जो नक्सल्स ऑलरेडी हैं वो यहाँ पर इन लोगों को अप्रोच करते हैं और इन लोगों को अप्रोच करने के बाद में इनको प्रॉपर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाते हैं। यानी कि ये जो लोग हैं जिनको जंगलों से निकाल दिया गया है वो एक बहुत आसान सा टारगेट बन जाता है मॉइस्ट के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे इन लोगों के पास में पहुँच कर इनको अपने नक्सलिज्म वाले आइडियोलॉजी में कन्वर्ट कर लेते हैं। इनको यहाँ पे थोड़ा बहुत कह सकते हो रोज़गार दे दिया है ना, थोड़ा बहुत पैसा प्रोवाइड करवा दिया बेसिकली, ताकि वो अपना जीवन काट सकें, और साथ ही साथ में हथियार पकड़ा दिया इनको।
और इनकी आइडियोलॉजी अपनी आइडियोलॉजी में कन्वर्ट कर दी। तो ऐसे यहाँ पर क्या होता है, नक्सलिज्म धीरे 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 करके इंक्रीज़ होता हुआ चले जाता है। दूसरा रीज़न यहाँ पर यह है कि ये इतनी तेज़ी से बढ़ा है क्योंकि पहले तो हमारे पास में देखो एक प्रॉपर टेक्निकल इंटेलिजेंस नहीं हुआ करता था जिससे हम नक्सलिज्म से लड़ सकें। अभी के समय पर हम धीरे धीरे इस चीज़ को डेवलप कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। एक रीज़न यहाँ पर यह है कि सरकार क्या कर रही है ना, सरकार यहाँ पर अपनी सक्सेस को इस प्रकार से देख रही है कि इस एरिया में नक्सलिज्म से संबंधित जो वायलेंट अटैक्स हैं वो कम हो चुके हैं। इसकी बजाय आपको वहाँ पे डेवलपमेंट करना होगा, विकास करना होगा, क्योंकि काफ़ी सारे लोग यहाँ पर इसी प्रकार से गवर्नमेंट से नाराज़ हैं। काफ़ी सारे गाँव वाले एरियाज़ में इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम्स हैं, प्रॉपर सड़कें नहीं हैं, प्रॉपर कनेक्टिविटी नहीं है, है ना, प्रॉपर उनको यहाँ पर फैसिलिटीज़ नहीं मिल रही हैं। तो इस चक्कर में हम उनके साथ में प्रॉपर कम्युनिकेशन भी नहीं कर पाते हैं और अगेन मॉइस्ट के लिए वो आसान सा टारगेट बन जाते हैं, है ना। फिर क्या होगा, उनका शिकार बनने के बाद में उन्हीं के साथ चले जाते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर सरकार को जो मेजर फोकस देना होगा वो डेवलपमेंट के ऊपर फोकस देना होगा कि जो भी यहाँ पर विलेजेस हैं, है ना, वहाँ पे हम लोग प्रॉपरली एक डेवलपमेंट करके प्रॉपर वहाँ से कनेक्टिविटी बना सकें, है ना, प्रॉपर वहाँ पे कम्युनिकेशन को रख सकें जिससे आराम से बातचीत हो सके। अगर कोई कनेक्टिविटी नहीं है, रोड्स वगैरह नहीं है, तो वो दूर रह गए और वो आराम से यहाँ पे उन लोग के लिए एक बहुत बड़ा टारगेट बन ही जाते हैं। ठीक है, तो ये यहाँ पर कुछ मेथड्स आपको देखने को मिलेंगे जिससे यहाँ पे जो नक्सलिज्म है पिछले कुछ समय पर इंक्रीज़ हुआ है, बट अब आज के समय में थोड़ा बहुत इसको कंट्रोल कर लिया गया है। अब कैसे कंट्रोल कर लिया गया, तो सरकार ने कई सारे अलग अलग प्रकार के इनिशिएटिव उठाए। देखो ये ना UPSC पहले सवाल पूछ चुका है, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को लेकर सरकार ने कैसे कैसे इनिशिएटिव उठाए हैं, तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो सरकार ने यहाँ पर एक सबसे बड़ा इनिशिएटिव चलाया जिसको हम लोग बोलते हैं समाधान। समाधान बेसिकली एक स्टॉप सोल्यूशन है, एकलौता सोल्यूशन, एकलौता उपाय है लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म का। अच्छा, समाधान नाम ही समाधान है, तो क्या केवल इतना ही यहाँ पे ये इनिशिएटिव है क्या? नहीं, देखो इसके अपने आप में एक फुल फॉर्म है। एस से स्मार्ट लीडरशिप, ए से अग्रेसिव स्ट्रैटेजी, एम से मोटिवेशन एंड ट्रेनिंग, ए से एक्शनेबल इंटेलिजेंस, डी से डैशबोर्ड की परफॉर्मेंस इंडिकेटर, एच से हार्नेसिंग टेक्नोलॉजी, ए से एक्शन प्लान फॉर थिएटर और एन से नो एक्सेस टू फाइनेंसिंग। ये बेसिकली यहाँ पर समाधान की पूरी फुल फॉर्म है। आपसे एग्जामिनेशन में सवाल बन सकता है कि समाधान हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, ये क्या है? तो ध्यान रखना ये सरकारी इनिशिएटिव है to tackle left wing extremism. फिर उसके बाद में और भी कई सारे इनिशिएटिव चलाए, जैसे यहाँ पर एक स्ट्रेटजी एक स्ट्रेटजी को बनाया गया था दो हज़ार पंद्रह में, जिसके अंदर बोला गया कि जो भी लोकल ट्राइबल्स होंगे उनकी हम लोग सुरक्षा करेंगे, उनके राइट्स के ऊपर ध्यान देंगे, उनको हम लोग ऐसे भटकने नहीं देंगे, नहीं तो फिर वो मॉइस्ट का आराम से टारगेट बन जाएंगे। तो इस प्रकार से कई सारे और भी इनिशिएटिव चलाए गए। National policy and national policy and action plan दो हज़ार पंद्रह का यहाँ पर ये इनिशिएटिव देखने को मिलेगा। उसके बाद में ग्रे हाउंड करके आपने सुना होगा, ग्रे हाउंड बेसिकली एक एंटी नक्सल फोर्स है। नक्सलवादियों को ख़त्म करने के लिए एक जो पूरी फोर्स है वो खड़ी करी गई थी नाइनटीन एटी नाइन में। और नक्सलिज्म से संबंधित एक ऑपरेशन भी चलाया गया था, operation green hunt. Operation green hunt की शुरुआत हुई थी दो हज़ार नौ दो हज़ार दस में।
और इसका मकसद यहाँ पर यह था कि बहुत सारे जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उसको यहाँ पर तैनात कर दिया जाए नक्सल अफेक्टेड एरियाज़ में। ऐसे ऐसे एरियाज़ जहाँ पे नक्सलिज्म बहुत ज़्यादा है वहाँ पर हम अपने सिक्योरिटी फोर्सेस को तैनात करके रखें ताकि वहाँ पे इस प्रकार की सिचुएशन को कंट्रोल किया जा सके। इसलिए ऑपरेशन ग्रीन हंट भी चलाया गया था। तो ये कुछ इनिशिएटिव्स हैं जो कि यहाँ पर नक्सलिज्म को टैकल करने में मददगार साबित होते हैं। अब देखो UPSC में ना मेंस का एक कह सकते हो एक फेवरेट टॉपिक रहा है। मेंस में कई बार यहाँ पे UPSC इसको लेकर सवाल पूछ चुका है। मैं आपको यहाँ पर ये सवाल दिखाता हूँ, इसको रीड कर लेना क्योंकि मैं रीड करूँगा तो थोड़ा टाइम लग जाएगा, काफ़ी लंबे लंबे सवाल हैं, लेकिन प्रॉपरली लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के बारे में ही पूछते हैं। ठीक है, मैंने मतलब आपको तीन चार क्वेश्चन यहीं पे दिखा दिए हैं, तो ये आप कह सकते हो कितना फेवरेट टॉपिक माना जाता है UPSC का। और इवन अभी पिछले साल की बात है, साल दो हज़ार बाईस का जो मेंस था उसमें भी यहाँ पे ये जो टॉपिक है इससे संबंधित एक क्वेश्चन आया था। ठीक है, आगे आते हैं। Now next article पर आते हैं। देखो आज आज संडे है, संडे में ज़्यादा आर्टिकल आते नहीं है और संडे में हमारा वीडियो भी थोड़ा लेट हो जाता है। लेट इसलिए हो जाता है क्योंकि Newspaper ही संडे में थोड़ा लेट पब्लिश होता है। वैसे चार बजे आ रहा है Newspaper, अब पाँच बजे आता है, तो घंटे भर का फ़र्क हो जाता है। ठीक है, तो इस चक्कर में यार हम इसमें कुछ कर नहीं सकते हैं, तो संडे संडे का वीडियो थोड़ा सा मैनेज कर लिया करो। बाकी आपको मंडे टू सैटरडे मेरी कोशिश होती है कि आठ बजे तक आपको वीडियो मिल जाए, आठ बजे से पहले मिल जाए या आठ दस तक यहाँ पे वीडियो मिल जाए। आप देख पा रहे होंगे पिछले कुछ समय पर हमने टाइम को थोड़ा मेंटेन करने की कोशिश की हुई है। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है ये इंडिया का पहला केबल स्टेड रेलवे ब्रिज आपको देखने को मिलेगा जो कि कंप्लीट होने वाला है। इसके बारे में हम बहुत लंबे समय से चर्चा कर रहे हैं। ठीक है, अब फाइनली यहाँ पर ये पूरा होने वाला है। बहुत सालों की यहाँ पर मेहनत लग रही है इस ब्रिज के अंदर में। मैं आपको बता दूँ दो हज़ार सत्रह में ये ब्रिज पूरा होने वाला था, दो हज़ार बाईस में पूरा होने वाला था, लेकिन पूरा नहीं हो पाया। इसके अंदर काम ज़्यादा है। सवाल यहाँ पर यह है कि ऐसा कौन सा ब्रिज हो गया, तो ध्यान रखना इस ब्रिज का नाम इस ब्रिज का नाम है अंजी खाट ब्रिज, क्योंकि ये अंजी खाट नदी के ऊपर आपको देखने को मिलेगा। अगर मैं आपको ये ब्रिज का पिक्चर दिखाऊं तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे नज़र आएगा। इसको अच्छे से समझने की कोशिश करना, मैं थोड़ा सा इसके ऊपर ड्रॉ कर देता हूँ ताकि आपको एक क्लैरिटी मिले। यहाँ पर आपको दो पहाड़ दिख रहे होंगे, है ना, इन दोनों को यहाँ पे कनेक्ट किया गया है एक ब्रिज के माध्यम से। और इस ब्रिज में एक मेन पोल है बहुत हैवी सा, और वो जो पोल है ना उससे यहाँ पर ये जो एक तरीके से केबल है वो केबल यहाँ पर चलाए गए हैं और उस केबल के ऊपर ये पूरा का पूरा जो स्लैब है वो टिका हुआ है। ठीक है, ये केबल्स हो गए और ये पूरा का पूरा स्लैब हो गया जिसको यहाँ पे इन केबल्स के माध्यम से रोक दिया गया है। तो ये पूरा का पूरा ब्रिज तैयार हो गया है। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि ये इतना मजबूत ब्रिज बनाया जा रहा है किसके लिए, तो यहाँ पर ये ब्रिज बन रहा है रेलवेज़ के लिए। यहाँ से जो है वो ट्रेन गुजरेगी और कहीं ना कहीं इससे कनेक्टिविटी और ज़्यादा मजबूत हो जाएगी। सवाल यहाँ पर यह है कि ये किस किस को कनेक्ट करेगा, तो ये कनेक्ट करेगा जम्मू और कश्मीर को। ठीक है, कश्मीर के साथ में हमारी कनेक्टिविटी इतनी अच्छी है नहीं, जम्मू के साथ में कनेक्टिविटी बेहतर है, तो कश्मीर के साथ में यहाँ पर ये जम्मू को कनेक्ट करने का काम करेगा, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। ठीक है, तो कई सालों से यहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है इस अंजी घाट ब्रिज का। ये कहाँ पे चल रहा है? जम्मू के रियासी डिस्ट्रिक्ट में। रियासी डिस्ट्रिक्ट समझ रहे हो, जहाँ पे अभी रिसेंटली लिथियम पाया गया है। ठीक है, तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी ये कि हम कैसे कनेक्ट करें इस बहुत बड़े से एरिया को, है ना, खासकर इंडियन रेलवे से कैसे कनेक्ट करें। तो उसके बेसिस पर यहाँ पर इस ब्रिज को बनाया गया है जो कि कहीं ना कहीं जम्मू को पूरे कश्मीर के साथ में कनेक्ट करेगा। और आपको पता है जम्मू इंडिया के साथ में कनेक्ट है, मतलब भारत को कश्मीर के साथ में जोड़ने के लिए इस ब्रिज का जो इम्पोर्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा होने वाला है। बोला जा रहा है कि इसके डेडलाइंस काफ़ी बार रखी गई हैं, जैसे दो हज़ार सत्रह ऐसे बोला जा रहा है दो हज़ार सत्रह में पूरा हो जाएगा, दो हज़ार बाईस में पूरा हो जाएगा, लेकिन पूरा नहीं हो पाया क्योंकि इसमें काम ज़्यादा था। और इवन आप देखोगे दो हज़ार तेईस में जब अभी हम बात कर रहे हैं ना इस टॉपिक के बारे में, तो अभी भी ये पूरा नहीं हुआ है, पूरा होने के जस्ट बिल्कुल पास में है, है ना, कंप्लीट होने ही वाला है। चार सौ करोड़ का ये पूरा बजट लगा है। केबल वाला ब्रिज आपको ये देखने को मिलेगा। और बोला यह जा रहा है कि जो ब्रिज है ये हो सकता है कि मई के महीने में, जैसे अभी हम लोग मार्च में हैं तो अप्रैल महीना छोड़ के मई में, मई के पहले सप्ताह में यहाँ पर हो सकता है इसका उद्घाटन कर दिया जाए, इस ब्रिज को यहाँ पर पूरी तरह से लॉन्च कर दिया जाए। ठीक है, इसमें काफ़ी काम किया गया है। यह रेलवे ट्रैक्स को जोड़ने का काम करता है, जैसे मैंने आपको समझा दिया है, है ना। और क्या करेगा ये पूरे इंडिया को, क्योंकि जम्मू इंडिया में पूरी तरह से अच्छे से सेटल्ड है, अच्छे से जुड़ा हुआ है, तो कश्मीर के साथ में हमारी कनेक्टिविटी में थोड़ी परेशानी है, तो ये कहीं ना कहीं पूरे इंडिया को कश्मीर के साथ में कनेक्ट करने का ज़रूर से काम करने वाला है। इवन यहाँ पे बोला जा रहा है कि बीच में जो ये पिलर आपको दिख रहा है ना, ये एक सौ छियासी फीट की ऊंचाई पर बना हुआ है, मतलब इतनी ऊंचाई यहाँ पर ये आपको पिलर देखने को मिलेगा, जिसके बेसिस पर ये पूरा का पूरा ब्रिज टिका हुआ है, क्योंकि इसी पिलर के ऊपर से ये केबल्स जो हैं वो गुजरे हैं और उन्हीं केबल्स के ऊपर ये पूरा ब्रिज को जोड़ा गया है। बोला यह जा रहा है कि ये इतना ऊंचा बीच में पिलर लगाया गया है कि जो कि सतहत्तर मंजिलें बिल्डिंग बराबर है, है ना। जो सतहत्तर मंजिल की बिल्डिंग होगी ना, उतनी ऊंचाई जितना यहाँ पर ये पूरा का पूरा आ, हम लोगों ने पिलर को लगाया है। उसके पीछे का रीज़न है, रीज़न यह है कि जब जब यहाँ पे मानसून का सीज़न आएगा, बारिश पड़ेगी, तो ये जो नीचे नदी बह रही है ना, वो बहुत ज़्यादा भर जाती है, ओवरफ्लो करने लगती है। तो इस चक्कर में हमें ब्रिज को थोड़ा सा और ऊपर बनाना पड़ा है। उसके बाद में बोला यह जा रहा है कि जो लोग हैं, एक्सपर्ट्स हैं, उनका कहना यहाँ पर यह है कि ये ब्रिज इतना ज़्यादा ऊंचाई पर बना तो है, लेकिन बहुत मजबूती से बना है। इवन अगर दो सौ सोलह किलोमीटर पर आवर की स्पीड से हवा चलती है, दो सौ सोलह किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, तो भी यहाँ पर इस ब्रिज को कोई खरोंच तक नहीं आएगी, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया। ट्रेन भी यहाँ पर अपनी जो स्पीड लिमिट है वो तीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से यहाँ पर लेकर चल सकती है और इस ब्रिज के ऊपर से आराम से वो जो ट्रेन है वो गुजर सकती है। जब ये ब्रिज कंप्लीट हो जाएगा तो समझ लेना ये एक बहुत ज़्यादा बेहतरीन रास्ता और भारत के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट, जो कि क्या करेगा, जम्मू से डायरेक्ट बारामूला को कनेक्ट करेगा। जम्मू से अभी तक बारामूला तक कनेक्टिविटी डायरेक्टली नहीं थी, बट इस ब्रिज के बनते ही बारामूला तक डायरेक्टली कनेक्टिव कनेक्टिविटी बन जाएगी, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। आप डायरेक्टली यहाँ पर कश्मीर जा सकते हो, कश्मीर के साथ में प्रॉपर कनेक्टिविटी हो जाएगी, ये यहाँ पर मेंशन किया गया है।
प्रोजेक्ट को कमीशन करने के लिए जो बॉडी है वो है नॉर्दर्न रेलवे हमारा, है ना, लेकिन इसको इम्प्लीमेंट, इसको लागू करने के लिए यहाँ पे जो कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन लिमिटेड है उसने यहाँ पर काम किया है, जिसके बेसिस पर ये पूरा का पूरा ब्रिज तैयार हो पाया है। अब ब्रिज कितने कितने किलोमीटर का, कहाँ से कहाँ तक जोड़ेगा, वो रास्ते बताए गए हैं, वो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। बस खाली आप ध्यान में रख सकते हो। आपसे पता है वन डे एग्जामिनेशन में सवाल बन सकता है। क्या सवाल बन सकता है? भारत का पहला केबल रेलवे ब्रिज कहाँ पर है? केबल रेलवे ब्रिज, ठीक है, जो केबल से बना हुआ है लेकिन वो रेलवे ब्रिज है, वहाँ से ट्रेन गुजरेगी। अभी तक ऐसा इंडिया में कोई ब्रिज है ही नहीं। तो ये भारत का पहला केबल स्टेट रेलवे ब्रिज है। तो ये कहाँ पर है? तो ध्यान रखना, ये जम्मू के रियासी डिस्ट्रिक्ट में बन रहा है, जो कि क्या करेगा, मतलब ये तो वैसे कंप्लीट होने वाला है, अभी मई की शुरुआत में हो सकता है इसका उद्घाटन कर दिया जाए। जो कि क्या करेगा, जम्मू को कश्मीर के साथ में कनेक्ट करेगा और ख़ासकर यहाँ पे आप कह सकते हो जम्मू से बारामूला तक जो रास्ता है वो पूरी तरह से बन जाएगा और एक बहुत बड़ा कनेक्टिविटी हमारी हो जाएगी। इंडिया को कह सकते हो पूरे कश्मीर के साथ में जोड़ने में ये मददगार साबित होने वाला है। समझ में आई बात? नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं ना दोस्तों। आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पर जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है यार हमारा फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप लोग अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, आपको यहाँ पे ये वाला प्रोफाइल मिलेगा। ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हैं, लगभग बारह हज़ार होने वाले हैं, इलेवन पॉइंट नाइन के आसपास यहाँ पे लोग जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। नाउ दोस्तों आते हैं अपने थंबनेल वाले टॉपिक के ऊपर में। तो अभी हम लोग जो इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं वो फोर जी तक यूज़ कर रहे हैं, फाइव जी यूज़ कर रहे हैं, तो एक हाई स्पीड इंटरनेट मिलता है। Now five G के बाद में देखो, फाइव जी ना अक्टूबर दो हज़ार बाईस में ही रिसेंटली लॉन्च किया गया है। अब फाइव जी के बाद में देश जो है सिक्स जी की तरफ बढ़ रहा है और पी एम मोदी ने सिक्स जी डॉक्यूमेंट जो है वो रिलीज़ कर दिया है, ठीक है। तो ये सिक्स जी विजन डॉक्यूमेंट क्या है हम लोग इसको समझेंगे। सिक्स जी टेक्नोलॉजी कितनी ज़्यादा हाई होने वाली है इसको लेकर हज़ारों आर्टिकल्स पब्लिश हो चुके हैं, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। India is preparing for six G, so what, है ना, government launch of six G technology by twenty thirty. तो अभी जो ये विजन डॉक्यूमेंट हमारे पी एम मोदी ने जारी किया है ना, इस डॉक्यूमेंट में ये बोला गया कि दो हज़ार तीस तक हम लोग सिक्स जी टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रहे होंगे। सवाल यहाँ पर यह है कि सिक्स जी टेक्नोलॉजी कितनी ज़्यादा हाई होगी। देखो बहुत ज़्यादा, जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हो ना उससे कई गुना ज़्यादा स्पीड का इंटरनेट आपको मिलने वाला है। सवाल यह है कि कैसे, तो इसको समझते हैं। देखो बात है नाइनटीन एटी की, उन्नीस सौ अस्सी की। उन्नीस सौ उन्नीस सौ अस्सी के समय पर वन जी के आसपास इंटरनेट चलता था, वन जी, ठीक है, वन जी की टेक्नोलॉजी थी जो कि उन्नीस सौ अस्सी में लाई गई थी। और उस समय पर जो इंटरनेट की स्पीड हुआ करती थी ना, ये two point four K B P S के आसपास हुआ करती थी, two point four K B P S के आसपास, ठीक है। बहुत समय लगता था, मतलब इवन आपको यहाँ पे सौ एम बी पी एस का कुछ डेटा डाउनलोड करना है उसमें भी आपको समय लगेगा, क्योंकि ये के बी पी एस की स्पीड आ रही थी।
लगभग ये उन्नीस सौ अस्सी की बात थी। अब धीरे धीरे डेवलपमेंट हुआ, उन्नीस सौ नब्बे, दस साल के अंदर अंदर वन जी से हम लोग टू जी की तरफ शिफ्ट हो गए, इंटरनेट की स्पीड बढ़ गई। अब ये twenty two sorry two point four K B P S से स्पीड बढ़कर हम sixty four K B P S के आसपास पहुंच गए, ठीक है। अब sixty four K B P S के आसपास आपको स्पीड मिलने लगी है। अब क्या होता है कि ये स्पीड भी काफ़ी नहीं है। फिर अगेन साल दो हज़ार तक, सन दो हज़ार में आप देखोगे एक प्रॉपर इंटरनेट आता है और प्रॉपर इंटरनेट में हमें जो स्पीड है वो दो एम बी पी एस तक की स्पीड मिलने लगी है। दो एम बी पी एस की, दो एम बी पी एस मतलब दो एम बी की कोई फाइल है ना, वो आपकी एक सेकंड में डाउनलोड हो जाएगी, समय ही नहीं लगेगा, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या हुआ कि अब दो हज़ार दस में फोर जी आ गया, ठीक है। थ्री जी के बाद में दो हज़ार दस में फोर जी आ गया। अब फोर जी में हम लोग कितनी स्पीड देने लगे, सौ एम बी पी एस से लेकर हज़ार एम बी पी एस तक की स्पीड मिलने लगी है। सौ एम बी पी एस से लेकर हज़ार एम बी पी एस, और ये यूज़ कर रहे थे, अभी भी मेजोरिटी ऑफ लोग ये यूज़ कर रहे होंगे, है ना। और ये स्पीड बहुत है हमारे लिए। वैसे भी अगर जैसे मुझे अगर मैं अगर वीडियो बनाता हूँ ना, ये सिंपल सा वीडियो जो आप लोग देखते हो ना, ये पचास मिनट या साठ मिनट करके जो साठ मिनट का एक घंटे का जो वीडियो बनता है, ये बहुत हाई क्वालिटी का वीडियो बनता है। और कभी कभी चार जी बी पाँच जी बी का वीडियो भी हो जाता है, साढ़े चार जी बी का वीडियो भी हो जाता है। जैसे कभी कभी घंटे भर से ऊपर हो गया, एक घंटा बीस मिनट का हो गया, उस दिन पाँच पाँच जी बी का ये वीडियो हो जाता है। लेकिन इंटरनेट की कनेक्टिविटी अच्छी होने की वजह से, जैसे कि दो सौ एम बी पी एस की स्पीड जैसे मैं यूज़ करता हूँ, तो उसमें ज़्यादा समय लगता नहीं है वीडियो को अपलोड होने के लिए। यानी कि हर सेकंड में आप कह सकते हो दो सौ एम बी पी एस की स्पीड यहाँ पर मुझे मिली है। दो सौ एम बी पी एस की स्पीड से यहाँ पर जो वीडियो है वो यहाँ पर डाउनलोड और अपलोड हो रहा है। हालांकि यहाँ पर कहते जो है कि स्पीड इतनी मिल रही है, बट वो ऊपर नीचे होती रहती है, फ्लक्चुएट होती रहती है, आपको पता है। तो फोर जी जो स्पीड थी हमारे पास में, फोर जी टेक्नोलॉजी में हमें सौ एम बी पी एस से लेकर हज़ार एम बी पी एस तक की स्पीड मिलती थी। हज़ार एम बी पी एस भी आज के समय पर कोई यूज़ करता नहीं है, ठीक है ना। दो सौ एम बी पी एस हद से तीन सौ एम बी पी एस या पाँच सौ एम बी पी एस तक की स्पीड यहाँ पर यूज़ की जा सकती है। अब उसके बाद में फोर जी के बाद में फाइव जी के ऊपर आए, और फाइव जी में ना माई गॉड जो स्पीड आप देखोगे वो इंटरनेट की है one G B P S से लेकर ten G B P S तक की। यानी कि अगर मैं आपको बताऊं, आपका दस जी बी का, ध्यान रखना, दस जी बी का कोई वीडियो है, दस जी बी का कोई डेटा डाउनलोड करना है, आप एक झटके में डाउनलोड कर सकते हो, क्लिक करते ही फटाक से फटाक से डाउनलोड कर सकते हो। ऐसी स्पीड यहाँ पर फाइव जी टेक्नोलॉजी देने का दावा करता है। हालांकि यहाँ पर इतनी अभी दी नहीं जाती, बस खाली यहाँ पर बात की गई है, है ना। फिर उसके बाद में अब फाइव जी के बाद हम लोग आ रहे हैं सिक्स जी के पास में। तो अब सिक्स जी को लॉन्च किया जा रहा है, क्योंकि सिक्स जी का जो पूरा का पूरा विजन डॉक्यूमेंट है वो लॉन्च किया है, दो हज़ार तीस तक हम इसको तैयार करेंगे। और बोला यह जा रहा है कि जो सिक्स जी टेक्नोलॉजी होगी ना, ये फाइव जी से सौ गुना ज़्यादा बेहतर होगी, सौ गुना ज़्यादा बेहतर। यानी कि आप कह सकते हो दस G B P S maximum speed आपको फाइव जी मिल रही है, तो इसका सौ कर दो तो यानी कि हज़ार जी बी पी एस।
ठीक है, तो आप कह सकते हो जो सिक्स जी टेक्नोलॉजी है ना, इसमें thousand G B P S की जो स्पीड है इंटरनेट की वो आपको मिलने वाली है। एक सुपर हाई स्पीड देने के बारे में चर्चा की जा रही है और जैसे जैसे यहाँ पर कनेक्टिविटी होगी बहुत और सारी और भी चीज़ें होने वाली हैं जिसको हम इंटरनेट से कनेक्ट करेंगे, है ना। तो इंटरनेट से ड्रोन्स और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर कनेक्ट करने के बारे में चर्चा की जाने वाली है, क्योंकि ये एक बहुत ज़्यादा पावरफुल इंटरनेट होगा जहाँ पर हज़ार जी बी मतलब एक जी बी पी एस की स्पीड भी आती है ना, वो ही बहुत है। तो आप इमेजिन करो कि अगर पचास जी बी पी एस की स्पीड भी आती है तो कोई इमेजिन नहीं कर सकता है। यहाँ पे हज़ार जी बी पी एस की स्पीड के बारे में चर्चा की जा रही है। आपका कितना ही बड़ा फाइल हो, कितना ही बड़ा फोल्डर हो, एक झटके में आप एक क्लिक के अंदर सटाक से डाउनलोड हो सकता है। ठीक है, तो फाइव जी से भी कह सकते हो सौ गुना ज़्यादा बेहतर सिक्स जी टेक्नोलॉजी को लॉन्च करने का जो पूरा विजन डॉक्यूमेंट है वो रिसेंटली रिलीज़ किया गया है, जिस वजह से सिक्स जी टेक्नोलॉजी चर्चा में है। अब आने वाले समय पर इसके ऊपर और आर्टिकल्स पब्लिश होंगे, समझाया जाएगा कैसे हम इसको इम्प्लीमेंट करेंगे, क्या क्या हम कर रहे हैं, क्या और फ़ायदे होंगे, क्या लॉसेस होंगे। तो वो आने वाले समय पर जैसे जैसे आर्टिकल आते रहेंगे मैं आपको एक प्रॉपर नोट्स प्रोवाइड करवा दूंगा और अभी एक दो दिन में आपको एक प्रॉपर नोट्स दे दूंगा, ठीक है ना, क्योंकि अभी मेरे पास में कुछ डेटा आया है, कुछ डेटा अभी है रह गया है, तो कुछ डेटा और मिल जाता है ना, तो मैं आपको कनेक्ट करके दोनों डेटा मिलाकर सिक्स जी टेक्नोलॉजी को लेकर एक प्रॉपर डेटा दे दूंगा, क्योंकि एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बन जाए ऐसी पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। नेक्स्ट आर्टिकल दोस्तों बात करता है साइंस एंड टेक के पेज पर है, इकलौता सा आर्टिकल है बट ये भी कुछ ज़्यादा काम का नहीं है। यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो नींद है इंसान की वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसकी खासकर हेल्थ के लिए। और ये मैं खुद पर्सनली भी कह सकता हूँ कि अगर आप यहाँ पे कम सोते हो ना तो उसकी उसके बाद जो आपकी कैपेबिलिटीज़ है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो ही जाती हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि हाँ जानबूझकर कम सो रहे हो, जैसी आपकी हैबिट है, जैसी आपकी क्षमता है ना, उस हिसाब से आप देखोगे तो वैसी बॉडी काम करती है। सपोज़ यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, कहने का मतलब यह है कि कोई छः घंटे सो रहा है और छः घंटे सोने के बाद में पूरे दिन काम कर रहा है बिल्कुल पूरी एनर्जी के साथ में, तो उसके लिए भाई छः घंटे नींद बहुत है ना, जितनी ज़रूरत है उतनी लो। अब कोई दस घंटे सो रहा है या बारह घंटे सो रहा है, पंद्रह घंटे सो रहा है, उसके बावजूद भी वो दिन भर में थकान महसूस कर रहा है, उसके बावजूद भी उसको नींद आ रही है, तो उसके लिए उतनी नींद भी बहुत नहीं है। तो आपकी कैपेबिलिटीज़ के ऊपर यहाँ पर चीज़ें डिपेंड करती हैं सबसे ज़्यादा। लेकिन फिर भी यहाँ पर एक टाइम पीरियड होता है यार कि जैसे कि एटलीस्ट दिन भर में सात घंटे की नींद तो लेनी चाहिए। तो वही चीज़ यहाँ पे इस आर्टिकल में समझाया गया है कि अगर आप रात में सो रहे हो ना तो एटलीस्ट यहाँ पे सात घंटे की नींद लो। अगर आप ऐसा सो रहे हो कि दो घंटे तीन घंटे सो रहे हो रात में, फिर दो घंटे तीन घंटे दिन में, है ना, तो ये कहीं ना कहीं यहाँ पर हेल्दी जो रूटीन होता है वो नहीं, ये नहीं है, ठीक है, एक हेल्दी रूटीन नहीं है और ये डायरेक्टली आपकी हेल्थ के ऊपर इम्पैक्ट डालेगा। बोला जा रहा है कि जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है सात घंटे की नींद। हर रोज़ रात में सात घंटे की नींद लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया।
अब इससे क्या होगा कि अगर आपको सात घंटे की नींद मिलेगी ना तो आपकी बॉडी भी रेस्ट होगी प्रॉपरली, ब्रेन भी रेस्ट करेगा, ठीक है। लेकिन बोला यह गया है कि अगर आप प्रॉपर नींद नहीं लेते हो तो इसकी वजह से क्या होगा, इससे यहाँ पर जो फैटी लीवर डिजीज़ हैं वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। उसी के ऊपर ये पूरा का पूरा आर्टिकल लिखा गया है कि अगर आपकी स्लीप अच्छी नहीं है तो इससे फैटी लीवर बीमारी का जो रिस्क है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। यानी कि जो आपका लीवर है ना, उस लीवर के आसपास बहुत सारा फैट जो है वो जम जाता है, ऐसा कह सकते हो। अब आप कहोगे ऐसे तो शराब पीने से होता है। हाँ बिल्कुल, जैसे शराब पीने से लीवर के आसपास फैट जम जाता है ना, वैसे यहाँ पर कम सोने से ये फैट जम जाता है। लेकिन इसको हम लोग बोलते हैं नॉन अल्कोहलिक फैटी एसिड। ये शराब से नहीं हुआ है, ये अल्कोहल से नहीं हुआ है, ये कम सोने से हुआ है, ठीक है। तो ये यहाँ पर एक थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने को मिल जाएगा। तो फैटी लीवर डिजीज़ के जो इंसिडेंसेस है वो हमारे देश में इंक्रीज़ हो रहे हैं। लगभग यहाँ पर बोला जा रहा है कि दस हज़ार लोग जो हैं जो कि स्लीप डिसऑर्डर से यहाँ पर सफ़र कर रहे हैं, यानी कि सोने में काफ़ी ज़्यादा परेशानियाँ हैं, है ना, सो नहीं पा रहे हैं, प्रॉपर नींद नहीं ले पा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उनमें ये फैटी लीवर डिजीज़ के जो सिम्टम्स हैं, ये जो चीज़ें हैं वो ज़्यादातर नज़र आई हैं। और अगर प्रॉपर यहाँ पर स्लीप नहीं लेते हो तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि ये कहीं ना कहीं बिल्कुल दावे के साथ किया जा सकता है, एकदम दावे के साथ कहा जा सकता है कि इससे non alcoholic fatty liver disease जैसी जो बीमारियाँ हैं वो यहाँ पे बॉडी में बन सकती हैं। यानी कि जो लिवर है उसके आसपास जो फैट है वो बहुत ज़्यादा जम सकता है। और ख़ासकर ये अल्कोहलिक नहीं कहलाएगा क्योंकि ऑब्वियस सी बात है आप अल्कोहल नहीं ले रहे हो, लेकिन कम सोने की वजह से यहाँ पर इस प्रकार की प्रॉब्लम्स ये नज़र आती हैं। बोला ये जा रहा है कि देखो, पता है सबसे ख़तरनाक चीज़ क्या है कि अगर किसी को ये non alcoholic liver fatty disease हो जाती है तो ये ठीक होना बहुत मुश्किल है, मतलब इसका ट्रीटमेंट है ही नहीं, इम्पॉसिबल है। तो कहोगे क्या उपाय है? इसका मेन उपाय यही है कि अगर आपको ठीक होना भी है, आपका जो खासकर आपकी जो ज़िंदगी है थोड़ी सी और इंक्रीज़ करनी है, तो उसके लिए यहाँ पे क्या करना होगा, अपने लाइफ को थोड़ा हेल्दी बनाना होगा। अगर कोई बीमारी से यहाँ पे सफ़र कर रहा है तो उसको यहाँ पर थोड़ा सा एक्स्ट्रा नींद लेना पड़ेगा, एक अच्छा डाइट लेना पड़ेगा, है ना। उसके बाद में अपना जो पूरा लाइफ है उसको बेसिकली एक हेल्दी लाइफ मेंटेन करके चलना पड़ेगा। तो आप समझ सकते होंगे कि एक इंसान की जो हेल्थ है वो उसके जीवन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं आप लोगों से भी बोलता हूँ कि देखो यार, आप लोग तैयारी कर रहे हो, हमारा टाइम जो है वो निकल चुका है, आप लोग काफ़ी से लोग यहाँ पर तैयारी कर रहे होंगे, लगे हुए होंगे और कर भी रहे होंगे, ऑब्वियस सी बात है। देखो बहुत सारा टाइम लोग पढ़ने में निकाल देते हैं, लेकिन साथ साथ यहाँ पर आपको ध्यान में रखना होगा, एटलीस्ट यहाँ पे आठ घंटे की आप लोग सात आठ घंटे की स्लीप ले सकते हो। आठ घंटे की एटलीस्ट यहाँ पर ले लिया करो नींद, जो कि आपको हेल्थ में बहुत ज़्यादा कह सकते हो आगे ग्रो ही करेगी, आपके ब्रेन डेवलपमेंट के लिए और ज़्यादा काम करेगी, पढ़ाई में भी मदद करेगी, चीज़ों को आप दिमाग में थोड़ा लंबे समय तक स्टोर कर पाओगे। लेकिन जिसकी क्षमताएं ही कम, नींद में यहाँ पर अच्छे से काम करना है, कम नींद लेकर भी पूरे दिन पूरे एनर्जाइज के साथ में, एनर्जी के साथ में आप काम कर पा रहे हो, पूरे दिन आपकी बॉडी एनर्जाइज है, तो यहाँ पर आपको उतनी रिक्वायरमेंट है, आप उस रिक्वायरमेंट को भी देख सकते हो, ठीक है। Now next article पर आते हैं। आपको पता है संडे है, संडे में जो है हमारे एडिटोरियल वगैरह नहीं आता, लेकिन एडिटोरियल की जगह पर फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन वाले पेज आते हैं।
कभी कभी काम के होते हैं, कभी कभी काम के नहीं होते हैं, लेकिन आज काम का है। अभी रिसेंटली हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था जहाँ पे मैंने पढ़ाया था आपको कि जॉनसन एंड जॉनसन जो कंपनी है ना, इनकी एक दवाई आती है, एक मेडिसिन आती है जो कि टी बी जैसी बीमारी को ठीक करने में मददगार साबित होती है। तो क्या होता है कि इस दवाई के ऊपर इन्होंने पेटेंट ले रखा था। पेटेंट मतलब उस दवाई को कोई दूसरी कंपनी कॉपी नहीं कर सकती। अब क्या होता है, कोई भी कंपनी जब दवाई के ऊपर पेटेंट लेती है ना, तो वो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए होता है, उस टाइम पीरियड के बाद में वो पेटेंट एक्सपायर हो जाता है। तो जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी का जो ये इस दवाई को लेकर पेटेंट लिया गया है ना, ये बेंडेकुलिन जो दवाई है, ये टी बी को ठीक करने में मददगार साबित होती है, लेकिन अब इसका पेटेंट खत्म हो रहा है, पेटेंट एक्सपायर हो रहा है। अब पेटेंट जब एक्सपायर होने की डेट सामने आ रही है तो जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी क्या कह रही है इंडिया से कि हमारा पेटेंट को आगे के लिए बढ़ा दिया जाए, एक्सटेंड कर दिया जाए। इंडिया ने मना कर दिया कि देखो हम आपका पेटेंट बढ़ा नहीं सकते। उसके पीछे का रीज़न है क्योंकि अगर हम पेटेंट बढ़ा देंगे ना, आगे तक का टाइम पीरियड इंक्रीज़ कर देंगे, तो जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी की ये दवाई कोई कॉपी नहीं कर सकेगा। तो आप कहोगे कॉपी करनी क्यों है? कॉपी इसलिए करनी है क्योंकि कॉपी करके ही तो जेनरिक मेडिसिन बनती हैं। आपको जो सस्ती सस्ती दवाइयाँ मिल रही हैं इंडिया के अंदर में, वो जेनरिक मेडिसिन, और जेनरिक मेडिसिन में इंडिया को महारत हासिल है। कैसे? क्योंकि देखो बहुत सारी जो कंपनियाँ हैं ना, बाहर विदेशी कंपनियाँ प्रॉपर रिसर्च करती हैं, उसके बाद में एक पर्टिकुलर बीमारी की दवाइयाँ बनाती हैं। अब रिसर्च लगी है, बहुत कुछ लगा है, उसके बाद में दवाइयों को बनाया गया है, समय भी लगा है। अब होता क्या है, वो पेटेंट ले लेते हैं। अब पेटेंट सपोज यहाँ पर एक टाइम पीरियड के लिए, सपोज यहाँ पर दस साल के लिए, बीस साल के लिए, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, सपोज यहाँ पर बीस साल के लिए पेटेंट है, बीस साल बाद वो एक्सपायर हो जाएगा। बीस साल तक तो उस दवाई को कोई कॉपी नहीं कर सकता, लेकिन जैसे ही पेटेंट एक्सपायर होगा ना, उसका जो सॉल्ट है ना, दवाई के अंदर में जो अलग अलग सॉल्ट होते हैं, वो सॉल्ट यहाँ पर चेंज करके आप दूसरी दवाई बना सकते हो। तो वही जेनरिक मेडिसिन करती हैं। जेनरिक मेडिसिन ऐसी ऐसी बड़ी बड़ी दवाइयाँ आपको इतनी सस्ती मिल जाती हैं क्योंकि वो ऑलरेडी यहाँ पर उसके अंदर कुछ सॉल्ट वगैरह के अंदर चेंज करके ना, कॉपी करके वो है दवाइयों को बनाया गया है। इसलिए यहाँ पे बोला जाता है थोड़ी इफेक्टिव भी होती हैं और असरदार तो होती हैं, देखो ऑब्वियस सी बात है, बस खाली यहाँ पर एक थोड़ा बहुत सॉल्ट का फ़र्क होता है उसके अंदर में, ठीक है। तो यहाँ पर जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी चाहती है कि हमारा पेटेंट इंक्रीज़ कर दिया जाए, बट मना कर दिया गया है कि नहीं भैया, आपका पेटेंट इंक्रीज़ नहीं किया जाएगा। इंडियन पेटेंट ऑफिस ने जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी का जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट कर दिया है। और इस दवाई का नाम क्या है, जो जॉनसन जॉनसन कंपनी की दवाई है उसका नाम है बेडाक्विलिन। ये आप लोग यहाँ पर दवाई देख सकते हो। टी बी की बीमारी को ठीक करने के लिए यहाँ पर इस दवाई का यूज़ किया जाता है। बट अब यहाँ पर इससे फ़ायदा किसको होगा? हम लोग को फ़ायदा होगा क्योंकि ये दवाई थोड़े सस्ते दाम में अब निकल कर आएगी, क्योंकि अभी इसका जो ट्रीटमेंट है वो बहुत महंगा है। कितना महंगा है आगे मैं आपको समझाता हूँ। तो ये आर्टिकल न्यूज़ में क्यों है? तो न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इंडियन पेटेंट ऑफिस ने यू एस की जो कंपनी है जॉनसन एंड जॉनसन, इनकी जो कोशिश थी कि अपने पेटेंट को बढ़ाया जा सके इस टी बी वाली दवाई को लेकर, वो यहाँ पर बढ़ाने से इंडियन पेटेंट ऑफिस ने मना कर दिया कि हम आपकी दवाई का पेटेंट आगे इंक्रीज़ नहीं कर सकते। अब इससे क्या होगा? इससे यहाँ पर यह होगा कि जैसे इनका पेटेंट एक्सपायर होगा मई के महीने में, तो जो हमारे पास में कंपनी है ल्यूपिन और मैक्लोइड जो कंपनी है, ये क्या करेंगी, वो यहाँ पर बेडाक्विलिन जैसी दवाइयाँ बनानी स्टार्ट कर देंगी, ऐसी टैबलेट बनाएंगी।
थोड़ा बहुत सॉल्ट वगैरह में बदलाव हो जाएगा और उसके बाद में ऐसी सेम टू सेम दवाई बना के रख दी जाएगी जो कि टी बी की बीमारी को ठीक करेगी और बहुत ही ज़्यादा सस्ते दाम में। अभी जो पता है क्या दाम है इस दवाई का, अभी जो ये कंपनी जॉनसन जॉनसन देती है, अगर छः महीने का किसी को कोर्स करना है तो चार सौ डॉलर का यहाँ पर खर्चा आता है, चार सौ डॉलर। अभी जो डॉलर चल रहा है वो लगभग कह सकते हो बयासी के आसपास चल रहा है, बयासी या तिरासी के आसपास चल रहा होगा, चेक कर लेना। तो आप चार सौ की मल्टीप्लाई कर सकते हो बयासी या तिरासी से। मतलब ये कह सकते हो कि अगर किसी को छः महीने का कोर्स करना है तो कम से कम एटलीस्ट तैंतीस हज़ार रुपया चाहिए होगा, इंडियन रुपीज़ की बात कर रहा हूँ। तैंतीस हज़ार रुपये में यहाँ पर ये पूरा का पूरा कोर्स हो पाएगा। तो ये बहुत ज़्यादा महंगा है, ठीक है। और इसी वजह से यहाँ पे क्या हो रहा है कि इसका जो पेटेंट है आ, उसको यहाँ पर आगे बढ़ाने नहीं दिया गया और बोला गया कि अब आपका पेटेंट एक्सपायर हो जाएगा तो एक्सपायर हो जाएगा। अब जो हमारी कंपनियाँ हैं जैसे ल्यूपिन और मैक्लोइड, वो यहाँ पर इसकी जेनरिक दवाई बना लेंगी, ठीक है। इसके अंदर कुछ सॉल्ट वगैरह बदलाव करके ऐसी यहाँ पर एक दवाई बना के रख दी जाएगी। समझ में आई बात। अब यहीं पर एक कॉन्सेप्ट आता है एवरग्रीनिंग ऑफ पेटेंट्स का। इस आर्टिकल में चर्चा भी की गई है एवरग्रीनिंग ऑफ पेटेंट्स के बारे में। अच्छा, ये कॉन्सेप्ट क्या है? देखो, एवरग्रीनिंग ऑफ पेटेंट क्या होता है कि एक कंपनी चाहती है कि उसके पास में उस दवाई का पेटेंट हमेशा के लिए बना रहे ताकि वो उससे पैसे कमाती रहे, है ना। क्योंकि अभी क्या है, एक दवाई जो कि इन्होंने बनाई है उस पर पेटेंट ले रखा है, इसको कोई दूसरा कॉपी नहीं कर सकता। तो यही कंपनी खूब पैसा कमाती रहती है, अपने हिसाब से रेट डिसाइड कर लो कितना डिसाइड करना है और खूब पैसा लेकर यहाँ पर कमाते रहो, प्रॉफिट ही प्रॉफिट है। तो ये लोग चाहते हैं कि हमेशा हमें पेटेंट मिल जाए, हमेशा के लिए पेटेंट मिल जाए, ताकि यहाँ पर इसके ऊपर इन्हीं का हक रहे और खूब सारा पैसा ही कमाते रहें। लेकिन इंडियन पेटेंट एक्ट इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता है। भारत में ये इंडियन पेटेंट एक्ट है नाइनटीन सेवेंटी का, ये इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता है क्योंकि इस एक्ट में कुछ सेक्शंस है, section three clause D, section fifty three clause four, फिर उसके बाद में section one zero seven A, तो इस प्रकार के सेक्शंस आपको देखने को मिलेंगे। ये सेक्शन यहाँ पर इस प्रकार की हरकतों को रोकते हैं। ये जो एवरग्रीनिंग ऑफ पेटेंट का कॉन्सेप्ट है ना, इसको रोका जाता है कि किसी कंपनी को इस प्रकार की हरकत नहीं करने देते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें मिलियंस ऑफ लोगों को एक अफोर्डेबल वैक्सीन, अफोर्डेबल दवाई पहुँचानी है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर ऐसी कंपनी के ऊपर छोड़ दिया जाए, इनको पेटेंट्स हमेशा के लिए दे दिया जाए, तो ऐसी है वो महंगी महंगी दवाइयाँ बेचेंगे जो कि अफोर्डेबल नहीं है। एक इंसान यहाँ पर वो कहीं ना कहीं कह सकते हो कि एक नॉर्मल व्यक्ति तो वो अफोर्ड नहीं कर सकता, ठीक है। तो अफोर्डेबल बनाने के लिए तो इसको हम लोग जेनरिक मेडिसिन में कन्वर्ट करते हैं, जेनरिक मेडिसिन बनाते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई है। और इससे क्या होगा, जो पेटेंट मोनोपोली है वो भी यहाँ पर थोड़ा बहुत हम टैकल कर पाएंगे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है। देखो, मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ कि मान लो यहाँ पर एक मार्केट ये है जिसमें एक मार्केट है यहाँ पर जिसमें दो सौ कस्टमर्स हैं और पाँच दुकानें हैं, ठीक है। दो सौ कस्टमर्स है, पाँच दुकानें, तो दो सौ कस्टमर्स और पाँच दुकानें। एक मार्केट यहाँ पर यह है जहाँ पर दो सौ कस्टमर है लेकिन एक ही दुकान है। तो ये बताओ यहाँ पर ये पांच दुकान वाला मार्केट बेहतर है या एक दुकान वाला मार्केट बेहतर है? आप कहोगे ऑब्वियस सी बात है पांच दुकान वाला मार्केट बेहतर है। यहाँ पर कंपटीशन भी अच्छा रहेगा, एक दूसरे से कोशिश करेंगे सस्ते दाम में और बेहतर क्वालिटी का सामान दें, जो क्वालिटी में और कम दाम में देगा उसी के पास लोग इकट्ठे होंगे।
है ना। तो ये एक हेल्दी मार्केट कहलाएगा। लेकिन यहाँ पर एक ही व्यक्ति है, चाहे जो रेट डिसाइड कर ले, लोगों की मजबूरी है लेना, चाहे वो एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट का पाँच सौ रुपये डिसाइड करे, चाहे वो आठ सौ रुपये डिसाइड करे, अपने हिसाब से वो कितने ही पैसे रखे। तो जो ये सिस्टम है ना, जहाँ पर बहुत सारे बायर्स होते हैं और बेचने वाला एक होता है, इसी को हम लोग मोनोपोली बोलते हैं। तो काफ़ी सारी जो कंपनियां हैं वो कहीं ना कहीं मोनोपोली बनाने में सक्षम रहती हैं और वो यही चाहते हैं कि हमें हमेशा के लिए पेटेंट मिल जाए ताकि हम क्या कर सकें, एक मोनोपोली बना कर रखें, बेचने वाले हम अकेले हैं, अब कोई यहाँ पर दूसरा बेचने वाला नहीं है, हम जैसा रेट डिसाइड करेंगे उसी रेट पे सब लोग खरीदेंगे। पता है अच्छी बात यह है कि जो ये दवाई इन्होंने बनाई है जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी ने, वो काफ़ी कारगर साबित हुई है, है ना। टी बी को आ, कह सकते हो टी बी को कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा अच्छी दवाई साबित हुई है, उसको ठीक करने में काफ़ी अच्छी दवाई साबित हुई है। बट इसका मतलब यहाँ पर ये नहीं कि इंडिया इसको पेटेंट देने वाला है हमेशा के लिए, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पर इंडिया चाहता है कि यहाँ पर इसको लंबे समय के लिए पेटेंट ना दिया जाए। और इवन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक केस भी गया था ऐसे मामले को लेकर, वो केस था Novartis A G versus Union of India का। तो इस केस में यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट भी बोल चुका था कि जो पेटेंट मोनोपोली है ना, इसको हम यहाँ पर नहीं दे सकते और जो ये एवरग्रीनिंग पेटेंट है इसको हम रोकेंगे। पेटेंट क्या होता है आप समझ रहे हो ना, जैसे आपने कोई सामान बनाया तो उसको अगर आप सुरक्षित करना चाहते हो तो उसके ऊपर आप पेटेंट लेते हो। जैसे कॉपीराइट एक्ट वगैरह होता है ना, आपके पास में कॉपीराइट आ जाता है कि भाई आपका कोई सामान कॉपी नहीं कर सकता। वैसे यहाँ पर उसी तरीके से पेटेंट है कि आपका आपने पेटेंट के अंदर रजिस्टर करवा लिया, यानी आपका सामान कोई दूसरा कॉपी नहीं कर सकता, कॉपी करेगा तो उसको ऊपर आप लीगल एक्शंस ले सकते हो। तो सुप्रीम कोर्ट में यहाँ पर एवरग्रीनिंग पेटेंट को यहाँ पर रोकने के लिए काम करता है, ऐसा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का एक ऑलरेडी यहाँ पर जो वर्डिक्ट है वो आ चुका है। तो न्यूज़ यहाँ पर यही थी कि जो बेडाक्विलिन जो है एक इंपॉर्टेंट दवाई मानी जाती है, जो कि कहीं ना कहीं टी बी जैसी बीमारी को ठीक करने में मददगार साबित होती है, और खासकर ऐसी टी बी की बीमारी जो खासकर बड़ी बड़ी दवाइयों से सही नहीं हो पाती, जैसे आइसोनियाजिड, रिफैम्पिसिन, पायराजिनामाइड, अलग अलग दवाइयाँ हैं, ये यहाँ पर टी बी को नहीं सर, सही सही कर पाई, ये दवाइयाँ काम करना बंद कर दी थी। तो उस समय पर बेडाक्विलिन ने ही सारा काम किया है। और बोला जा रहा है कि एक एस्टिमेट, एक अंदाज़ा है जिसमें मेंशन किया जा रहा है पचपन हज़ार से ज़्यादा, फिफ्टी फाइव थाउजेंड से ज़्यादा जो टी बी के मरीज हैं उनको यहाँ पर ठीक किया है इस बेडाक्विलिन दवाई ने। और ख़ासकर ऐसी वाली टी बी के स्टेज से निकाला है जो कि ख़तरनाक स्टेज थी, यानी कि एक इंसान उस स्टेज में मर जाता है, तो वैसी स्टेज से यहाँ पर ये दवाई बचा कर लेकर आई है। तो इसी वजह से यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये कंपनी चाहती तो इसके ऊपर पेटेंट लिया जाए, बट यहाँ पर ऐसा होने नहीं दिया जाएगा, क्योंकि इंडियन एड पेटेंट ऑफिस जो है इनका कहना यहाँ पर यह है कि ठीक है आप अगर क्लेम करना चाहते हो ठीक है, आपकी दवाई आपने मेहनत की है, लेकिन जो इंडियन पेटेंट एक्ट है वो कुछ और बोलता है। इंडियन पेटेंट एक्ट का सेक्शन थ्री क्लॉज डी आप देखोगे ना, तो वो सीधा सीधा यहाँ पर क्या बोलता है कि आप सही है सब कुछ बचा सकते हो, लेकिन उस दवाई का जो सॉल्ट फॉर्मेशन है ये चीज़ें यहाँ पर आप नहीं बचा सकते। यानी सब कुछ आप पेटेंट में, उसमें पेटेंट में रजिस्टर करवा सकते हो, लेकिन उस दवाई का सॉल्ट फॉर्म वगैरह आप रजिस्टर नहीं करवा सकते। तो इसी चक्कर में क्या होगा, दवाई में हम लोग थोड़ा बहुत सॉल्ट वगैरह का चेंज कर लेंगे, क्योंकि यही चीज़ कॉपी नहीं की जा सकती, तो यहाँ पर सॉल्ट का थोड़ा चेंज करके क्या किया जा सकता है, दवाई को यहाँ पर एक दूसरी दवाई बनाई जा सकती है जिसको हम लोग जेनरिक मेडिसिन के नाम से जानते हैं।
लेकिन यहाँ पे बोला यह जा रहा है कि इंडिया अगर अपनी खुद की दवाई, क्योंकि इंडिया की जो कंपनी है तो वो दो कंपनियाँ तैयार हो चुकी हैं कि जैसे ही पेटेंट एक्सपायर होगा मई के महीने में अपनी खुद की जेनरिक मेडिसिन बना लेंगे। लेकिन पता है नुकसान यह है कि हम उसको एक्सपोर्ट नहीं कर पाएंगे। कहोगे ऐसा क्यों, जब बना लिया तो एक्सपोर्ट क्यों नहीं कर पाएंगे? उसके पीछे का रीज़न है क्योंकि ये जो बेडाक्विलिन वाली दवाई है ना, ये ऑलरेडी इंटरनेशनल मार्केट में प्रेजेंट है। इंटरनेशनल मार्केट जैसे साउथ अफ्रीका वगैरह में आप देखोगे तो ये इनका एक बहुत बड़ा मार्केट है, तो वहाँ पे ऑलरेडी ये दवाई मिल रही है, तो बाहर की दवाई यहाँ पर क्यों परचेज़ की जाएगी, ठीक है। तो जॉनसन जॉनसन क्या करने वाला है, ये अपना जो पेटेंट है ना, ये दूसरे बाहर के विदेशों में जो अपना जो मार्केट है वहाँ पर पेटेंट लेने वाला है। तो जॉनसन जॉनसन का जो पेटेंट है वो चलने वाला है बाहर वाली अलग अलग देशों में, तो वहाँ पर हमारी इंडिया के थ्रू से अगर जो दवाई बन के जाएगी तो वो एक्सेप्टेबल नहीं होगी, तो हम एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, बट अपने कंट्री में यहाँ पर टी बी से लड़ने के लिए इसको कहीं ना कहीं काफ़ी बेहतरीन तरीके से यूज़ कर सकते हैं। I hope guys आपको यहाँ पर एक क्लैरिटी मिल चुकी होंगी। तो जो भी मैंने आपको नोट्स दिए ना वो बहुत काम के हैं दोस्त, उसको प्लीज़ यहाँ पे डाउनलोड कर लेना। कभी कभी रिक्वेस्ट करनी पड़ती है, तो आज रिक्वेस्ट है उसको ज़रूर से पी डी एफ से डाउनलोड कर लेना, वो आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगा एग्जामिनेशन के लिए। फिर उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अब अगले आर्टिकल को भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, बट यहाँ पे कह सकते हो एक रिविजन सा आर्टिकल दिया गया है। बोला जा रहा है पी एम मित्र स्कीम के बारे में। पी एम मित्र स्कीम क्या है, कैसे हम लोग यहाँ पर जो टेक्सटाइल पार्क बनाएंगे वो हमारे इस टेक्सटाइल सेक्टर को बूस्टअप करता हुआ नजर आएगा। तो ये न्यूज़ क्या है पहले हम इसको समझ लेते हैं। देखो न्यूज़ यहाँ पर ये निकल कर आई है कि हमारी केंद्र सरकार ने अभी कुछ राज्यों को सेलेक्ट किया है, तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटका, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, यू पी। तो इन स्टेट्स को सेलेक्ट किया गया है। क्यों सेलेक्ट किया गया है? क्योंकि यहाँ पर हम नए टेक्सटाइल पार्क्स को बनाने वाले हैं, ठीक है। टेक्सटाइल समझ रहे हो, यानी कपड़े की बात कर रहे हैं, तो कपड़े का प्रोडक्शन चलेगा इन पूरे पार्क्स के अंदर में। लेकिन ये सब हम एक स्कीम के अंदर करेंगे जिसका नाम होगा पी एम मित्र स्कीम। अब पी एम मित्र की अपने आप में एक पूरी फुल फॉर्म है, ध्यान रखना, P M mega integrated textile region and apparel, ये इस स्कीम का नाम है। तो इस स्कीम को यहाँ पर आज से डेढ़ साल पहले अनाउंस किया गया था। अब उसी स्कीम के तहत यहाँ पर कुछ अलग अलग कह सकते हो राज्यों को सेलेक्ट किया गया है जहाँ पर ये जो पार्क्स हैं वो बनाने वाले हैं। सवाल यह है कि ये पी एम स्कीम क्या है। देखो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल ने इस स्कीम को लॉन्च किया था दो हज़ार इक्कीस में। इस स्कीम का मकसद है कि हम इंडिया की टेक्सटाइल इंडस्ट्री को और ज़्यादा मजबूत कर सकें, ठीक है, जो हमारी कपड़ा इंडस्ट्री है उसको और ज़्यादा बढ़ा सकें, जो कपड़ों का जो कह सकते हो कि जो प्रोडक्शन हो रहा है उसको और ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकें, है ना। इसको यहाँ पे हम लोग एक जगह बनाते हैं, दूसरी जगह पर लेकर जाते हैं, तो इसके बीच में टाइम थोड़ा ज़्यादा लग जाता है, उसको हम लोग कम कर सकें। इन्वेस्टमेंट यहाँ पे इस सेक्टर में थोड़ा ग्रो कर सकें, इस सेक्टर में जो रोज़गार है वो बढ़ा सकें। तो इसी के लिए यहाँ पर जो स्कीम है इसका जो बजट है वो लगभग चार हज़ार चार सौ पैंतालीस करोड़ रुपए का है। इतना पैसा खर्चा जाएगा तब जाके अलग अलग पार्क्स हम लोग बनाने वाले हैं। सवाल यह है कि इसमें होगा क्या। देखो इन राज्यों में ना एक बहुत बड़े एरिया में एक बहुत बड़ा पार्क बनाया जाएगा, ठीक है। अच्छा उस पार्क में क्या होगा, तो आपको पता है कपड़ा बनाने के लिए आपको तीन चार तरीके चाहिए, स्पिनिंग होनी चाहिए, वीविंग, प्रोसेसिंग, प्रिंटिंग, ये सारा काम करना पड़ता है। अगर आप एक प्रॉपर रेडीमेड कपड़ा तैयार करते हो ना तो फिर आप एक जगह स्पिनिंग करोगे उस कपड़े को, फिर दूसरी जगह पर वेविंग करोगे, उसकी सिलाई बुनाई चलेगी, उसकी प्रोसेसिंग चलेगी, फिर उसकी प्रिंटिंग करवाने के लिए कहीं और लेकर जाओगे, तो उसमें ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाता है। इधर से उधर यहाँ पे कर करके क्या करना पड़ता है, इसको इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री से लेकर गए, उसमें उसमें लेकर गए, उसमें है ना, एक जगह सिलाई हुई, एक जगह कढ़ाई हुई, एक जगह बुनाई हुई, फिर एक जगह प्रिंटिंग हुई, तो इसमें बहुत समय लग जाता है। तो ये सारा काम अब अलग अलग जगह ना होकर एक ही पार्क में किया जाएगा। तो एक पूरा बड़ा सा पार्क होगा जहाँ पर ये पूरी इंडस्ट्री बनी होगी, जहाँ पे सारा का सारा काम एक साथ होने वाला है। तो मतलब यहाँ पे कपड़ा आया, सीधा तैयार होकर यहाँ से सीधा एक्सपोर्ट होगा या सीधा यहाँ पर बिकने के लिए निकलेगा। तो जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वगैरह है वो सब कम हो जाएगा। और इन बड़े बड़े पार्क्स को जब बनाएंगे तो इससे बहुत सारा रोज़गार भी बनेगा, तो जैसा मैंने आपको अभी बताया था। प्लस यहाँ पे बाहर से इन्वेस्टमेंट भी आने की चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि बहुत सारा इन्वेस्टमेंट आने वाला है और ख़ासकर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के माध्यम से इसको ग्रो करेंगे। और जो ये पार्क होगा ना, इसमें हम लोग फाइव एफ वाला जो सिस्टम है वो लेकर चलने वाला है। फाइव एफ, फाइव एफ का मतलब क्या है? एक एफ का मतलब है फार्म, यानी कि फार्म, फार्म से फाइबर, फाइबर से फैक्ट्री, फैक्ट्री से फैशन और फैशन से फॉरेन। ठीक है, फार्म से फाइबर, फाइबर से फैक्ट्री, फैक्ट्री से फैशन और फैशन से डायरेक्ट विदेश। तो ये सारा काम एक ही जगह पर होने वाला है। ये सारा काम एक ही जगह पर होने वाला है, जो कि पहले अलग अलग जगह पर हुआ करता था और फिर उसके बेसिस पर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बहुत ज़्यादा लगा करता था। वो सब काम खत्म हो जाएगा। इससे बोला जा रहा है कि लगभग इन्वेस्टमेंट जो है सत्तर हज़ार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट आने वाला है। बीस लाख के आसपास नौकरियां बनने वाली हैं, बीस लाख के आसपास नौकरियां जनरेट होंगी इन इंडस्ट्रीज़ की वजह से, जो यहाँ पर ये बड़े बड़े पार्क्स के अंदर में लगाई जाने वाली हैं। तो कौन कौन से राज्यों में लगाया जाएगा ये मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया है। इससे टेक्सटाइल सेक्टर को हम ग्रो कर पाएंगे, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। और टेक्सटाइल सेक्टर हमारा कहाँ पर स्टैंड करता है वो चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। अगेन वो काम की इतनी है नहीं, तो खाली पीएम मित्र स्कीम के बारे में ध्यान में रखना था, मैंने आपको to the point factual data बता दिया है। तो आज के डिस्कशन में दोस्त बस इतना ही था। एक छोटा सा आर्टिकल और बीच में आपको कहीं पर देखने को मिलेगा, वो मैं आपको समझा देता हूँ। ये हम डिस्कस कर ही चुके हैं नक्सलिज्म वाला टॉपिक। एक छोटा सा आर्टिकल और था यार, एक सेकेंड रुक जाओ। आज ना पॉलिटिक्स वाले आर्टिकल थोड़े से ज़्यादा भी हैं, वो हमारे एग्जामिनेशन के लिए काम के नहीं होते हैं, आपको पता है, तो उससे बचना होता है। कोरोना वगैरह को लेकर काफ़ी सारे आर्टिकल पब्लिश हो रहे हैं, वो भी हमारे काम के नहीं है। एक आर्टिकल ये है, यहाँ भी बोला जा रहा है कि जो अप्रैल का महीना होने वाला है ना, यानी कि अगला जो महीना होगा उसमें बारिश होने के चांसेस ज़्यादा हैं। जो हमारा इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, भारत का जो मौसम विभाग है, वो यहाँ पर एक अंदाज़ा लगा रहा है, प्रेडिक्ट कर रहा है कि बहुत ज़्यादा बारिश होने वाली है अप्रैल के महीने में। और इससे जो हमारे किसान भाई हैं वो काफ़ी चिंतित है, क्योंकि यहाँ पर अगर ज़्यादा बारिश होगी तो जो फसलें हैं वो कहीं ना कहीं ख़राब हो सकती हैं। तो उसको लेकर यहाँ पर एक छोटा सा डेटा था, अगेन ज़्यादा कुछ खास था नहीं। अब आते हैं हम लोग अपने प्रीलिम्स वाले सवाल की तरफ। तो क्वेश्चन आपसे पूछा गया था ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट कौन तैयार करता है, तो इसका सही उत्तर है option number B, International Monetary Fund I M F.
ठीक है, तो I am F यहाँ पर इसको रेडी करता है, जैसा मैं आपको पहले ही समझा चुका हूँ। अभी रिसेंटली हम लोगों ने जब श्रीलंका वाला केस पढ़ा था ना कि श्रीलंका को यहाँ पर कुछ बिलियन डॉलर्स का लोन देने का काम कर रहा है I am F, तब मैंने आपको बताया था कि I am F दो रिपोर्ट्स पब्लिश करता है। एक तो ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट हो गई, तो इसको लेकर सवाल U P S C already पूछ चुका है। अच्छा, दूसरी रिपोर्ट कौन सी है जो कि I am F publish करता है, ज़रा नीचे कॉमेंट सेक्शन में बता दो ना। इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।